गणेश जी की बुढ़िया से खीर खाने की कथा एक बार भगवान गणेश बाल रूप में चुटकी भर चावल और चम्मच में दूद लेकर पृत्वी लोग में निकले वे सब को अपनी खीर बनाने को कहते जा रहे थे पर सब ने उनकी बात को अंदेखा किया इसी दोरान एक गरीब बुढ़िया ने उनकी खीर बनाना स्वीकार कर एक भगोना चूले पर चढ़ा दिया इस पर गणेश जी ने घर का सबसे बड़ा बरतन चूले पर चढ़ाने को कहा बुढ़िया ने बाल लीला समझते हुए घर का बड़ा भगोना उस पर चढ़ा दिया कुछ देर में ही एक चमतकार हुआ गणेश जी के दिये चावल और दूद बढ़ गए और पूरा भगोना उससे भर गया इसी बीच गणेश जी नहाने के बाद खीर खाने की बात कहते हुए वहां से चले गए पीछे से बुढ़िया के पोते पोती आये तो भूख लगने पर बुढ़िया ने उन्हें खीर खिला दी खीर बनते देख रही पडोशन को भी बुढ़िया ने कटोरा भर कर खीर दे दी बेटे की बहु ने भी चुपके से एक कटोरा खीर खाने के साथ एक कटोरा खीर छिपा दी इसके बाद भूख लगी तो बुढ़िया ने भी खाने के लिए खीर हाथ में ले ली और बोली आजारे गणेस या खीर खाले तभी गणेस जी वहाँ पहुच गए और बोले कि मैं तो खीर पहले ही खाली जब बुढिया ने पूछा कि कब खाई तो वो बोले कि जब तेरे पोते पोती पडोसनवा बहु ने खाई तभी मेरा पेट भर गया इसके बाद जब बुढिया ने बाकी बची खीर के उपयोग के बारे में पूछा तो गणेस जी ने उससे कहा बाटने को जब बुढिया ने खीर बाटी तो राजा को भी इसका पता लग गया इस पर उसने बुढिया को अपने दरबार में बुला लिया सारा माजरा जान कर उसने बुढ़िया का खीर का भगोना अपने पास मगा लिया पर राजा के महल में जैसे ही वह पहुँचा तो उसमें कीडे, मकोडे वा जहरीले जानवर गिर गए यह देख राजा ने वह वरतन वापस बुढ़िया को दे दिया जो उसके घर ले जाते ही वापस पहले जैसा हो गया इसके बाद बुढ़िया ने फिर गणेश जी से बची हुई खीर के उपयोग के बारे में पूँचा तो उन्होंने जोपडी के कोने में गार देने को कहा ऐसा कर बुढ़िया रात को सो गई और गणेश जी उसकी जोपडी को लाग मारते हुए अंतर ध्यान हो गए अगले दिन जब बुढ़िया उठी तो उसे अपनी जोपडी महल में बदली हुई और खीर के बरतन सोने जवाह रातों से भरे मिले गणेश जी की कृपा जान कर बुढ़िया काफी प्रशन हो गई ये गणेश जी महाराज आपने जैसा फल बुढ़िया को दिया वैसा सब को देना कथा कहने वाले वहुंकार भरने वाले और आस पास के सुनने वाले सब के भंडारे भरे रखना